आज का टॉपिक है China bans Indian seafarers unofficially. जब वर्ड में अनऑफिशियल है तो इसका मतलब ये हुआ कि ये र्यूमर्स है। आप सोर्सेस देखिए, ऐसे ही परेशान मत होइए। काफ़ी सारे लोग परेशान हो चुके हैं क्योंकि डीएम और मैसेजेस भरा हुआ है कि अब इंडियन seafarers का क्या होगा। यार ऐसे परेशान नहीं होना चाहिए, उसका सोर्स देखो कौन ऐसा बोल रहा है। बहुत सारे न्यूज़पेपर्स ने, आर्टिकल्स ने ये न्यूज़ छापी कि China has banned Indian seafarers unofficially, लेकिन सोर्स देखिए कि कहाँ से आई इंफॉर्मेशन, तो वो आती है अपने यूनियन से। यार यूनियन लोगों को चाहिए कि आप उनको उनका यूनियन फीस देते रहो, वो काम करे ना करे, उनकी पहले से आदत है क्रेडिट लेने की। फैक्ट्स को एनालाइज करो और उसके बाद ही किसी भी न्यूज़ पे भरोसा करो। यूनियन की बात करें तो यार taxation, taxation rules Indian seafarers के लिए कभी चेंज हुए ही नहीं, और उन्होंने पूरा क्रेडिट ले लिया कि you know change होके 240 डेज हुआ और हमने सब रिक्वेस्ट करके 183 डेज करवाया। एवर गिवन के केस में देखो क्या किया यूनियन ने, कुछ नहीं किया, फोन किया एंड दैट्स इट. तो, तो यार ये यूनियन का काम रहा है पहले से और उन्होंने पहले भी बहुत बार ये सारी चीज़ें करी है। अभी ये अनऑफिशियली न्यूज़ फैलाएंगे कि Indian seafarers are banned और बाद में फिर क्रेडिट लेंगे कि देखो हमने बहुत एफर्ट लिया और अब indian seafarers China में अलाउ हो गए। तो सच क्या है, प्रॉब्लम क्या हो रही है China में Indian seafarers को? तो प्रॉब्लम ये हो रही है कि यार कोविड था, इंडिया में बहुत तरीके से फैला कोविड, बहुत तेज फैला सेकेंड वेव, तो काफ़ी सारी कंट्रीज ने Indian seafarers को मना कर दिया। मना भी इसलिए किया क्योंकि यहाँ पे आरटीपीसीआर टेस्ट करो नेगेटिव, वहाँ पे जहाँ पे आपको ship ज्वाइन करना है वहाँ पे फिर आप करके आ रहे हो पॉजिटिव, क्योंकि डिफरेंट स्ट्रेन्स थे अपने कोविड के। तो ये सारी चीज़ें हुई तो उन्होंने Indian seafarers को बैन कर दिया कोविड के रिस्क से। दूसरी बात आती है वैक्सीनेशन पे, तो हमारे यहाँ है कोवैक्सीन, कोविशील्ड। कोविशील्ड तो सब जगह अप्रूव्ड है, सब लोग मानते हैं उसको, डब्ल्यू एच ओ अप्रूव्ड है, बट कोवैक्सीन अप्रूव्ड नहीं है। तो अगर seafarers ने कोवैक्सीन लिया है तो you know इसके लिए प्रॉब्लम उनको क्रिएट हो सकती है। बाकी यार शिपिंग बहुत डायनामिक है, शिपिंग में you never know when you will end up in China. Specially हमारे टैंकर ट्रेड में तो यार हम कहीं भी होते हैं सडनली हमारा स्पॉट होता है, जहाँ का कार्गो मिलता है हम वहाँ जाते हैं। तो ये कैसे रेगुलेट कर सकते हैं यार कि अगर China में ship आ रहा भी है कि नहीं आ रहा है, कई बार 15 दिन पहले पता चलता है, तो आप थोड़ी ना क्रू चेंज करने वाले हो यार। और इंडिया और China इतना बड़ा सप्लायर है एंड एक्सपोर्टर है कि ऐसे आप एक दूसरे के seafarers को बैन नहीं कर सकते। चाइनीज seafarers भी इतने सारे हैं, इनफैक्ट वर्ल्ड में नंबर 1 है, सबसे ज़्यादा चाइनीज seafarers है। तो अगर ऐसे बैन करने लग गए तो फिर यार शिपिंग नहीं चलेगी। एंड ship ओनर्स इतने बेवकूफ़ नहीं है कि वो एक कंट्री की बात माने कि आप ये seafarers को मत हायर करो और सिर्फ चाइनीज़ को लो, अरे लो चाइनीज़ को, स्किल्ड है, लोग हैं रिप्लेस करने के लिए, तो वो ऑटोमेटिक आ जाएंगे ship पे। उसके लिए आपको चाइनीज़ गवर्नमेंट को ये सब बैन वैन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। If they are capable enough, shipping companies उन्हें अपने आप ही हायर कर लेगी। एकदम ही फेक न्यूज़ है और यूनियन अपना ट्राई करेगा इसका कुछ भी क्रेडिट लेने का, क्योंकि अभी कोविड ख़त्म हो रहा है, फिर थोड़े दिन के बाद बोलेगा कि यार चीज़ें नॉर्मल हो गई, देखो हमने एफर्ट लिया था, बैन हो गए थे, अब हमने अलाउ कर दिया। तो this is completely a rumour. Unofficially क्या है, सोर्सेज देखो, एक यूनियन को छोड़ के कोई भी नहीं बोल रहा है, कोई भी और बॉडी ऐसा बोल ही नहीं रही है।
अभी देखिए आप गूगल में मारिए has China banned Indian sailors, तो क्या आता है। अभी यहाँ पे एक एग्जांपल है, बट आप इस टॉपिक पे कि, किसी भी वेबसाइट में जाइए, किसी भी न्यूज़ चैनल में वो सेम बातें कर रहे हैं। वो क्या बोल रहे हैं, China is imposed unofficial ban on Indian sailors and not allowing them to join China bound. ठीक है, ये न्यूज़ किसने फैलाई है? सी फेरर्स वर्कर्स यूनियन, एक ही लोगों ने फैलाई है। इसके लिए क्लैरिफिकेशन लेने के लिए वो गए थे DG shipping के पास। DG shipping ने बोल दिया भाई ऐसे कोई कुछ भी बोलता रहेगा तो हम उसके ऊपर इन्वेस्टिगेशन नहीं करने वाले, क्योंकि ऑफिशियली China से हमें कोई खबर नहीं आई है या गवर्नमेंट ऑफिशियल से या कोई भी किसी भी तरीके से कोई ऑफिशियल खबर नहीं आई है। तो ये यूनियन का काम है। बाद में ये लोग कोरोना अभी साइड में होगा, क्रेडिट लेने आ जाएंगे कि भाई देखो अब इंडियंस अलाउ हो गए।
चलो I hope आप लोग का अगर कुछ कंफ्यूजन है, कुछ डाउट है तो वो क्लियर हो गया होगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक दबाइए, चैनल पे सब्सक्राइब करिए। स्टे फिट, जय हिंद। I will see you on the next one.